रानीला से जाट फौजी कवि मेहर सिंह कमेटी की तरफ से सौ रुपए मान सम्मान करते हैं और सौ रुपए हमारे दादरी ग्रुप की तरफ से भी मान सम्मान आशीर्वाद मिलता है।
जी।
अब आशीर्वाद तो हम ही चाहते हैं और उनका तुम बोलो
ये बोलूं बोलने जोगा छोटे को नहीं रखा प्रचार।
नहीं, बोलना पड़ेगा।
और हमारा एक हुक्म है आज से हम आपके लिए एक फैसला कर रहे हैं।
महाराज क्या फैसला?
हाँ सुनिए, बताते हैं क्या फैसला है। शाबाश। और पवन भूप का यह हुक्म आज ते तू तो रहेगी महल दुआगण।
महाराज आप मेरे साथ,
धोड़ा वाड़ा और बांस हाथ में उड़ा काग और कागण।
महाराज ऐसा अन्याय नहीं कीजिए महाराज।
धोला बाणा ओ बांस हाथ में उड़ा काग और कागण।
देखे वीर मर्द का और प्रेम रयाना, तू तक कित की बनी सुहागण। बिना पति तेरे न्योए जाने ये सुखे समण फागण। बिना पति
तेरे न्यूए जागे सुखे सामण फागण।
इस मेहर सिंह का दोष नहीं, तेरी दुश्मन बन रवणगी।
महाराज ऐसा अन्याय, ऐसा जुल्म मत कीजिए महाराज।
ये सरपंच साहब जाट फौजी जाट मेहर सिंह कमेटी रानीला की ओर से दो सौ रुपए और सम्मान होते हैं। सो इधर से सो उधर से बहुत बहुत धन्यवाद। साथ में दादरी ग्रुप और ये हमारे वजीर मेहंदी फौजी मेहर सिंह कमेटी रानीला की ओर से सौ रुपए और सम्मान होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
और ये फौजी मेहर सिंह कमेटी रानीला से ही वजीर कुमार जी, वो भी दो सौ रुपए से मान सम्मान करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।
बात सुनिए, इस पवन भूप का भूप का हुक्म, इस पवन भूप का हुक्म आज तक रहेगी महल दुहागण।
धोला बाणा तेरे बांस हाथ में उड़ा काग और कागण, मैं तेरे को दुहाग देता हूं।
महाराज आप कैसा अन्याय कर रहे हैं मेरे साथ में, मेरी सखियों के कहने पर आप मुझे उनका दंड मुझे दे रहे हैं महाराज।
जब भी जब वीर मर्द का प्रेम रहा ना तो कितकी बनी सुहागण, बिना पति तेरे न्यू है जाएंगे सुख के सम्मण और फागण।
महाराज
मेहर सिंह का दोष नहीं, इस मेहर सिंह का दोष नहीं, तेरी दुश्मन बाणी बन गई और मैं काला तू भूरी थी फिर क्यों कर रानी बन गई।
हाँ मास्टर जी।
अपने रंग
महाराज कम से कम मुंह दिखाई तो गाल देता।
महाराज कैसा कठोर दिल है आपका महाराज, आपने कुछ मेरे बारे में नहीं सोचा।
जी हाँ, हम क्षत्रिय हैं, हम राजपूत हैं, तलवार का घाव भर सकते हैं, तलवार का घाव भर लेंगे, गोली का घाव भर लेंगे, लेकिन बोली का घाव नहीं भर सकते।
हाँ जी
तूने जो बोली मारी है, जो तूने जो ताना मारा है, वो ता जिंदगी मेरे सीने में कांटे की तरह से चुभता रहेगा।
नहीं महाराज, मैंने तो कोई बोली नहीं मारी है महाराज।
और क्या था वो? सजनों, जो ही पवन कुमार ने दुहागी होने का हुक्म सुनाया, उस रानी को कुछ भी समझ में नहीं आता है। जार बेजार रोती है, पवन भूप के पैरों में पड़ जाती है और विनती करती है कि महाराज कम से कम आप ये तो सोचिए कि मेरी गलती क्या थी, क्या कुछ होता है।
हो नई नवेली ते दुहाग दे दिया,
नवली नई नवेली दुहाग दे दिया,
हो यो दिल हालाना तेरा, और कैसा खेल खिलाया से कोई खोट बता दिए मेरा। हो महाराज मैंने गलती बताई महाराज,
सारे नहीं दिल हालाना तेरा।
वो कैसा खेल खिलाया से।
दोष बता के मेरा।
बहुत अच्छे।
वो पहले ही मन में धार लिया था, फिर ओढ़ करा चाला।
देखे दुनिया सोचे कि अंजना ने
कोई कर दिया काम कुडाला। पिया क्यों दिखलाया, रे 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 क्यों दिखलाया, हो या दिन काला दुख का गल गाला घेरा।
अरे कैसा खेल खिलाया
कोई दया कीजिए महाराज।
हमारे पास में आने की कोई जरूरत नहीं, जाइए उधर।
पिया मात पिता ने और घने चावते तेरी गेल्या ब्याई थी।
और सारे ठाठे मिलेंगे तेरे,
ऐसे अमीरी चाही थी। हम के के अरमान रे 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 पिया के के अरमान लेके आई थी, तन्ने भारी संकट घेरा।
कैसा खेले खिलाया से
महाराज
बता दिए मेरा।
वो कैसा खेल खिलाया से
बता दे मेरा।
पिया सब काहे की तने फांसी ला दी, इसी ओढ़ करी लाचार में।
ओ सब काहे की या फांसी ला दी, ओढ़ करी लाचार में।
ओ अनहाइया ओ आफत गेरी, ओ दशा दी कहूकार में। या पाप का पलड़ा, वो पाप का पलड़ा और रे हार में सदा बसे धर्म का डेरा। यो कैसा खेल खिलाया से खोट बता मेरा। दिल हालाना तेरा,
वो कैसा खेल खिलाया से दोष बता के मेरा।
सही
क्या बात है, बहुत अच्छा उस्ताद।
और इसी बीच ये ग्रामपुर से हमारे मदन सिंह जी ठाकुर साहब जो सौ रुपए से इसी रागनी पर मान सम्मान आशीर्वाद देते हैं। अब आशीर्वाद तो हम ही चाहते हैं। और ये ग्राम रानीला से फौजी जाट महेर सिंह कमेटी की तरफ से सौ रुपए से मान सम्मान करते हैं।
दादरी ग्रुप।
और ये हमारे दादरी ग्रुप की तरफ से भी इसी रागनी पर सौ रुपए से आशीर्वाद मान सम्मान करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद और ये ग्राम धनौरा बागपत यूपी से ये सुभाष जी राणावत मेरे चाचा जी सौ रुपए से इसी रागनी पर और मान सम्मान करते हैं।
सुरेंद्र जी।
बहुत बहुत धन्यवाद
भाई सुरेंद्र जी शर्मा मढ़ाना से, वो भी सौ रुपए से मान सम्मान करते हैं। और ये नन्ना मुन्ना बच्चा वंश ग्राम रानीला से, वो भी पचास रुपए से और सम्मान करता है।
वंश
बहुत बहुत धन्यवाद।
सुनी महाराज नंबर आखिरी बात,
कुछ नहीं सुनना।
मेरा पिता कहे तू गावे मत ना, मैं ना गावण ते छिकरा।
कहे जाट मेहर सिंह वा बीतेगी
ओ जो किस्मत में लिख रहा।
ओ तो नावा में रे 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 ओ तो नावा में हो पाट किरा इब के हो ग्यारह मेरा। महाराज
पिता कहे तू गावे मतना मैं ना गावण ते छिकरिया, कहे जाट मेहर सिंह वाह बीतेगी जो किस्मत में लिख रिया।
और ये
दो नावा पे पा टिकरिया के रहा होगा मेरा।
कैसा खेल खिलाया कोई खोट बता दिए मेरा। और इसी बीच इसी रागनी पर ये रानीला से, ये ग्राम रानीला से कवि जाट फौजी मेहर सिंह कमेटी की तरफ से सौ रुपए इसी रागनी पर और मान सम्मान करते हैं सरपंच साहब की तरफ से।
सरपंच साहब,
बहुत बहुत धन्यवाद भाई, आशीर्वाद तो हम ही चाहते हैं सरपंच साहब
ये सरपंच साहब श्रीमान रोशन लाल जी यादव ग्राम जयश्री से सौ रुपये से और मान सम्मान करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।
जय श्री से बहुत बहुत धन्यवाद।
सजनों, अंजना के लिए पवन कुमार ने दुहाग का हुक्म सुना दिया। ए दासी, दासी इधर आओ,
जी महाराज,
जी महाराज, बस यही थी।
कहां चली गई थी? नहीं, मुझे तो ऐसा लगा जैसे ऑनलाइन हो रही थी।
नहीं महाराज, ऑनलाइन काम नहीं करती।
देखिए ये अंजना है, इसको हमेशा दुभाग्य महल के अंदर रहना है, कुछ भी खाने पीने के लिए नहीं देना है, सिर्फ रोजाना एक सेर आटा जो का देना है,
हाँ जी। एक शेर
आटा जो का, बाकी कुछ नहीं,
जो का, ठीक है महाराज, यही होगा
ठीक है। और इसको मैंने धोला बाणा दे दिया है, बांस हाथ में रख दिया है, ये दही का कुंडा छत पे रख दिया है।
जी। हाँ।
ध्यान रखना, यदि एक भी काग इस कुंडे के अंदर चोंच मार दे तो इसके हाथ में जो बांस है यही बांस इसके कमर पे मारना है, ठीक है।
जी हाँ, ठीक है महाराज, ठीक है, बिल्कुल।
हुक्म की पालना होगी, ठीक है।
फिर जो जो को आटो क्यों दो, जो ही दे दे दो, आप पीस लेगी फिर उठ।
सजनों,
काम काम तो मिल जाएगा थोड़ो घणो।
पवन भूप उस अंजना को छोड़ करके चल देता है और पवन का पिता उस पवन कुमार को अपनी फौज का सेनापति बना करके और अपने देश की रक्षा के लिए बॉर्डर के ऊपर भेज देता है। कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, देश की चौकसाई करते हैं, बॉर्डर पे रखवाली करते हैं। सजनों, ग्यारह साल का समय बीत जाता है और ग्यारह साल के बाद एक रोज रात के समय वो पवन कुमार सारी फौज से कहता है, सारी सेना से कहता है कि आप सारे विश्राम करो और आज रात का पहरा मैं देता हूं। पवन कुमार पहरे पर होता है, अपने फौज का पहरा देता देता काफी दूर निकल जाता है और उस पवन कुमार ने एक पेड़ के ऊपर दो पक्षी आपस में आधी रात को बात कर रहे थे। उन पक्षियों की बात सुनता है और बातें सुन करके उस पवन के दिल में बड़ी हलचल होती है, अपने आप पर बड़ा पश्चाताप करता है और वापस आकर के अपने मंत्री से अपने दिल की बात कहता है। क्या कुछ होता है सुनिए। और ये ग्राम बौंद से ग्राम बौंद से श्रीमान नवीन जी योगी हमारे बीच में पधारे हैं, उनका भी मान सम्मान है, उनका भी स्वागत है। हमारी सभा की ओर से, हमारी इस गौशाला की ओर से, हमारी इस कमेटी की ओर से, हमारी इस पार्टी की ओर से भाई एक बार जोरदार तालियां हो जाए नवीन जी योगी के लिए।
ताली बजा दो भाई, हाँ बजाओ ताली।
ये श्री भगवान जी अच्छे से दो सौ रुपए गौ माताओं के लिए देते हैं और पचास रुपए से पार्टी का सम्मान करते हैं, धन्यवाद। श्रीमान राजवीर जी भिगोवा से दो सौ रुपए गौ माताओं के लिए और पचास रुपए पार्टी के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छी बात। हमारे बीच में पधारे बौंद से श्रीमान नवीन जी योगी का सम्मान स्वागत मंच के माध्यम से। नमस्कार जी, आओ, स्वागत है, सम्मान है, आइए।
बोलिए बाबा नारायण दास जी महाराज की बोलिए गौ माता की बोलिए बाबा गोवर्धन दास जी महाराज की
जय हो, जय हो, जय हो।
आज हमारे मध्य ये कार्यक्रम का, इस नारायण दास सिलसिले वाला गौशाला का पांचवा कार्यक्रम है। तो आज के मुख्य अतिथि हमारे भाई नवीन जी योगी हमारे मध्य पहुंचे हैं। इस पावन धरा पर पहुंचने पर मैं आप सब श्रोतागण की तरफ से और इस कमेटी की तरफ से, उनका गांव खातीवास की तरफ से हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। नवीन भाई ऊपर आ जाओ, और मैं आग्रह करता हूं भाई नवीन से को एक बार मंच पर आ जाएं और रूबरू करवा दूं मैं नवीन जी से। ये गांव बौंद में गांव बोंद में बीमार, अपाहिज, लंगड़ी, लुल्ली, असहाय, लाचार गौओं का चिकित्सालय चलाते हैं जी। एक बार इनके लिए जोरदार तालियां। बड़े अच्छे वरिष्ठ समाज सेवी हैं। इन्हीं सभी तकलीफों को लेकर के, चाहे वो सरकार गाय की मदद ना करती हो, चाहे समाज में कुरीतियां रही हो, सब बातों को लेकर के सारा विचार करके सभी संत श्रेणी से और दूसरे समाज सेवियों से और गौ सेवकों से सलाह करके स्वराज पार्टी से दादरी विधानसभा क्षेत्र निर्दलीय क्या के स्वराज का कौन करेगा, निर्द, निर्दलीय बतौर निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में इन्होंने अपना दादरी विधानसभा क्षेत्र से नामांकन भरा है, ताकि इस सीढ़ी से मैं ऊपर चढ़ता हुआ गौ सेवा में भी लगातार अपनी निरंतरता बनाए रखूं और समाज सेवा में भी निरंतरता बनाए रखूं। तो मैं तो यही परमपिता परमात्मा से और गौ माता से कामना करूंगा कि गौ माता और परमात्मा इनको कामयाब करे, ताकि हमारे ये समाज की जो भी बुराइयां हैं उनके उनको दूर करें और संघर्ष करते रहें समाज के लिए और इस बीमार अपाहिज लाचार गौ माता के लिए। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आग्रह करूंगा कमेटी से कि हमारे माननीय नवीन जी योगी का स्मृति चिन्ह देकर के महाराज जी बाबा गोवर्धन दास जी इनको आशीर्वाद स्वरूप स्मृति चिन्ह भेंट करें। हाँ भाई सुरेंद्र भाई। और इसी के साथ साथ हमारी बारिश ये बताऊं, ये हमारी जो फौजी जाट मेहर सिंह कमेटी के प्रधान है भाई रामोतार जी, उनसे भी मेरा निवेदन है कृपया मंच पर आ जाएं। और कमेटी से मेरा आग्रह है कि वो स्मृति चिन्ह देकर के माननीय रामोतार जी का सम्मान करें। और ठीक हो रामोतार जी, नवीन जी बोलना है दो मिनट आपने, एक बार ये रामोतार जी का सम्मान हो जाए। रामोतार जी और कमेटी, मेरा इस नारायण दास गौशाला कमेटी से निवेदन है कि जो हमारी कमेटी आई हुई है रानीला से, फौजी जाट मेहर सिंह कमेटी, उसका सम्मान करे जी। सिर्फ पांच मिनट का टाइम जी। और मैं अब आग्रह करूंगा हमारे आज के मुख्य अतिथि माननीय नवीन जी योगी से कि कृपया वो आए और अपने मुखारबिंद से दो शब्द कहें। नवीन जी योगी, नवीन भाई।
नवीन जी।
ओम ओम। यहाँ पर उपस्थित मेरे पिता तुल्य बुजुर्गगण, परम पूज्य महाराज जी गोवर्धन दास जी महाराज जी के चरणों में नमन है, वंदन है। और जितने भी यहाँ साधु संत बैठे हैं, युवा नौजवान साथी हैं, सभी का को मैं नमन करता हूं। सारे राम राम जी। बोलिए गौ माता की
जय हो।
आवाज नहीं आई जी। बोले गौ माता की
जय हो।
देखिए, मैं एक छोटा सा गौसेवक हूं, भाई की तरह गांव बोंद में बेसहारा घायल बीमार जो भी गाय हैं उनकी सेवा करा करा जी। और तन मन धन से गौ माता की सेवा में लाग रहे हैं। और आप सभी के आशीर्वाद से आपका ये बेटा, आपका ये भाई नवीन योगी बिल्कुल सामान्य परिवार से है और गौ माता खातर, समाज खातर आज इस राजनीति रण क्षेत्र में उतरा हूं। आप सारे का आशीर्वाद है, आप सारे का सहयोग है, अपना आशीर्वाद बनाए रखियो जी अपने बेटे के ऊपर, अपने भाई के ऊपर। और देखो जी, पूरी नब्बे की नब्बे सीटों पर एक गौ सेवक खड़ा है जी। इस गौ माता ते एक रोटी दो होने तो पूरी नब्बे की नब्बे विधान सीटा में ते एक सीट अपने इस बेटे खातर, अपने इस भाई खातर जरूर काट दियो जी। अपना आशीर्वाद बनाए रखियो जी। देखो, गौ माता आज रोडा पे घूमण लाग रही है, किते न किते सबके दर्द है, हम इसने माता का वहां। और किते न किते जितने भी हमारे किसान भाई हैं उनके भी नुकसान हो है, उसने ही मानना है जी नुकसान हो है फसल में। लेकिन एक बात कहूं हूं जी, अगर आप लोगों का आशीर्वाद रहा, आप लोगों का सहयोग रहा, तो पैंसठ की पैंसठ गांव में सब पैंसठ के पैंसठ जितने भी गांव हैं, हर गांव में गौ माता की व्यवस्था करने की जिम्मेवारी हमारी होगी जी। किसान भैया का जो फसल में जो नुकसान हो है उसने नहीं होने देंगे। और आज अगर सरकार भी चाहे, व्यवस्थाएं चाहे, तो एक मिनट में गौ माता की सुरक्षा उसका है, गौ माता का पालन उसका है। और वो अपनी गोचर भूमि, सारे बड़े बूढ़े बेरा है कि हर गांव में गोचर भूमि है जी। हमारे जो बड़े बूढ़े थे वे गोचर भूमि छोड़ के गए थे गाया खातर, बेसहारा जो पशु है उन खातर, ताकि वो चर सके, वो अपना जीवन यापन कर सकें। लेकिन बड़े बड़े जमींदारा ने, साहूकारा ने, शहर में पूंजीपतियां ने उस जमीन पे कब्जा कर लिया है। और आज यह गौ माता हम देखने लाग रहा कि पन्नी खांदी हंडन लाग रही है। अगर आप सारे का आशीर्वाद रहा, गौ माता का आशीर्वाद रहा, साधु संता का आशीर्वाद रहा, तो एक दिन गौ माता विश्व माता होगी। गौ माता इस देश को, देश में गौ माता को राष्ट्र माता का दर्जा जरूर मिलेगा। आपका भाई हाँ जी, आपके बेटे हाँ, सहयोग राखियो, आशीर्वाद राखियो, हम थारे हाँ और तुम मारे हो जी। इससे बड़ा और किम्मे नहीं है जी। मैं कह दूं मैं नू कर दूंगा और मैं नू कर दूंगा और वो कर दूंगा ना जी, झूठी साची बात है पो जाऊं और फिर मन टोंदे आंडे। हाँ जी, यो वादा है किते भी सुख दुख में यो तारा भाई, यो तारा बेटा गौ सेवक नवीन योगी तुमने खड़ा जरूर पाओगा जी, कदे याद कर लियो। ओम जी राम राम।
बहुत बहुत धन्यवाद योगी भाई। अब मैं आग्रह करूंगा, हमारे चौहान साहब हैं सूबेदार जी, उनसे मेरा निवेदन है कृपा वो आए और एक मिनट के लिए अपना मुखारबिंद से संदेश दें।
बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पर तमाम मंचासीन मेरे बुजुर्गगण, यहाँ पर आए हुए मेरे प्रबुद्धगण, नौजवान साथियों, सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। साथियों, मेरा नाम है एक्स सूबेदार वीर सिंह चौहान। मैं आर्मी से रिटायर्ड हूँ और मेरा गांव है बोंद कलां। मेरे गांव का जो बच्चा है ना, आपके जो आज बीच में आया है, ये बेचारा एक गरीब का किसान का बेटा है, किसी धन्ना सेठ का बेटा नहीं है। सेना में किसका बेटा जाता है साहब? गरीब का, किसान का, मजदूर का बेटा जाता है। सीमाओं की रक्षा करता है, आपका बेटा करता है। और जो एक होता है सीमाओं का रक्षक और दूसरा होता है गोरक्षक। हमारी सनातन संस्कृति की मूल जड़ में क्या है? हमारी वेद लक्षणा गौ माता है। और जब से हमारी वेद लक्षणा गौ माता की दुर्गति हुई है, किसानों ने जब से हमारी गौ माता को घर से दूर निकाला है, बुरा मत मानना, मैं भी किसान का बेटा हूं, तब से हमारी भी हालत पतली होती जा गई है। ये बेचारा गली को, सड़ी को, टूटी फूटी को और इंजर्ड गौ माता की सेवा करता दिन रात। जो एक जस्ट एक मानव जो है जानवर के साथ भी मानव रूपी व्यवहार करता हो, वो आपके साथ में अच्छा व्यवहार करेगा कि नहीं करेगा, बताइए आप ईमानदारी से। साथियों, मैं आप बुजुर्गों आपसे विनती करता हूं, पहली बार किसान का बेटा निर्दलीय तौर पर आया है। पूरे हमारे गांव के फौजी भाई एक ही गाड़ी आई सारी इसके साथ में, क्योंकि अच्छा जो काम करेगा उसके साथ में जरूर फौजी आदमी रहता है। मैं आपसे प्रार्थना करने आया हूं, एक आशीर्वाद इस बेटे को दीजिए। जो टिकट बेचने वाली दुकानें हैं ना साहब, ये टिकट बेचने वाली दुकानें हैं, जो बीजेपी कांग्रेस फलाना ढिमका, ये टिकट बेचने वाली दुकानें हैं, जो अटैची भर करके अपने पिताजी बड़े बड़े जो आका हैं कांग्रेस पार्टी के और बीजेपी पार्टी के, उनको अटैची भर के जो दे के आएंगे ना, टिकट उन्हीं को मिलेगी। और जो टिकट पैसे दे के लेके आएगा दस करोड़ में, बीस करोड़ में, वो सेवा नहीं करेगा। सेवा वो तो हजार करोड़ कमाएगा। एक नेता पांच साल के लिए बनता है और पांच साल में बड़ी बड़ी फैक्ट्री, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी, बड़े बड़े कॉलेज, बड़े बड़े हॉस्पिटल वो बनाता है। हमारे देश में एक एक बच्चे आई I T engineer पांच पांच लाख रुपए का पैकेज लेने वाले, तनख्वाह लेने वाले, वो ताउम्र पूरी जिंदगी पांच लाख तनख्वाह लेने वाला, और एम एल एम पी लाख से डेढ़ लाख तनख्वाह, इससे ज्यादा नहीं है। और वो पांच साल में अरबपति बन जाता है, और वो बच्चे पांच पूरी जिंदगी में अरबपति नहीं बनते। इसलिए ये टिकट बेचने वाली दुकानें जब तक बंद नहीं होंगी, आम आदमी का गुजारा नहीं होगा। आम आदमी के अंदर यही जाति पाति में लड़ाते रहेंगे। अंग्रेजों की पॉलिसियां होती थी ना, फूट डालो राज करो, आपस में लड़ाते रहेंगे और इन अपनी रोटियां सेकते रहेंगे। मैं आपसे विनती करता हूं, आपसे हाथ जोड़ के कि साथियों, अपने लाल को, इस बेटे को जो गौ माता की सेवा करता उसको एक मौका दे दो। अगर आपके घर में इस बेटे को, एक निर्दलीय प्रत्याशी को वोट डालने से आपके घर में टोटा आता हो, आपके घर में कंगाली आती हो, तो बिल्कुल इसको आशीर्वाद मत देना। और इन बड़े बड़े जो आकाओं को जो टिकट खरीद के लेके आए उनको वोट डालने से अगर आपके घर में करोड़पति, आप करोड़पति बनते हो, तो मैं विनती करूंगा कि सारा वोट उन्हीं को दे देना। हर साल हर चुनाव में हमें मूर्ख बनाने के लिए पैसे नदियां बहाते हैं इसकी दारू की। बुरा मत मानना, दारू में फौजी आदमी हूं, मैं दारू को टच भी नहीं करता। दारू, मांस, मदिरा, अंडा मैं टच नहीं करता हूं। और गौ माता की सेवा मैं भी करता हूं। हमारे साथ भी, मैं दिल्ली में रहता था लेकिन अभी पिछले साल आया हूं। मैं आपसे विनती करने आया हूं, अपने गांव का बेटा है, आपका पूरे दादरी का बेटा है, मैं कहता हूं। पैंसठ गांव में ये बच्चा योग योग की क्लास लेने जाता है, योग की शिक्षा देता है, गौ माता की सेवा करता है। जो इतनी कम उम्र में इतने अच्छे संस्कार रखता हो, भला वो आदमी अगर आप उसको एक आशीर्वाद दोगे तो सेवा करेगा कि नहीं करेगा? बताइए साहब, करेगा कि नहीं करेगा? तो एक बार हाथ खड़े करके बता दो साहब, क्या आशीर्वाद दे रहे हो? ये गांव देख लो साहब, ये वीडियो दिखा देना पूरा, एक बार हाथ खड़े रखो साहब। देखो भाई, गौ माता की सौगंध आपको, गौ माता की सौगंध है। ये फौजी आदमी किसी के साथ, किसी नेता के, प्रधानमंत्री के साथ नहीं जाता, लेकिन एक गांव का बेटा, पूरे इस इलाके का बेटा आपके पास आया है, इसको लेके आया हूं मैं। और मैं यकीन करता हूं, यदि एक फौजी आदमी आदमी की आत्मा का भी अगर आप नहीं सुनोगे तो शायद भगवान आपकी नहीं सुनेगा। मैं माफी चाहूंगा, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया और बहुत बहुत आपको मैं जितना तारीफ करूं उतनी कम है। अपने कलाकार भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.
भाई सब भाइया ने राम राम, मेरी बुजुर्ग आदमिया ने सब तो पहले राम राम। भाई गौशाला के लिए जो हम बूढ़े आदमी हाँ साठ साल तो ऊपर के, सरकार मारे को तो देवे है और हमने बड़द जोड़े इन बिचारिया बेटे पर आड़ा में जोड़े बूढ़े हो गए ताड़ दिए, वे गौशाला में रुक रहे हैं। हम अपनी बुढ़ापा पेंशन में जिसकी जिसी व्यवस्था हो, सौ हो, दो सौ हो, पाँच सौ हो, और फौजी भाई भी जो सुने वह अपनी पेंशन में है। हर महीना मैं पहली पेंशन मिली थी जब दो सौ रुपये कर दिए थे एक गौशाला, एक गाय के, एक बछिया के। और आज इस नवीन भाई की गौशाला में आठ सौ आदमी पेंशन वाले हो गए, कोई सौ का कोई पाँच सौ का। सारे भाई बुजुर्गा तेनू का वहां के गौशाला में एक आदमी अपनी एक बछिया के सौ करो या दो सौ करो, पाँच सौ करो, मासिक आय करो। एक बार मैं एक लाख रुपये दे दिए, गाय का कमरा हॉल बना दिया, चारा तो नहीं मिला। हर महीना उसमें पेंशन के पैसे आओगे, हर महीना उसमें चारा होगा, उसमें काम करने की तनख्वाह निकलेगी। भाइयों मैं तो बस इतना ही बोलना चाहूँ हूँ कि भाई जितने बुजुर्ग आदमी अपन इनके बेटे जोड़े हैं गौआ के, और इनका दूध पिया उस जमाने में गौआ का दूध है, भैंस दो दो पाँच पाँच लाख की बिका है। और आख्या तो मैं आंधा सूर सारे डोलू हूँ, डॉक्टर ने आंधा बता रखा, गऊ का दूध पीऊँ सू, भैंस का दूध भी नहीं पींदा। और पैंसठ साल मेरी उम्र होगी, चाहे पीजीआई में आज भी मैंने चेक करा लो, कति निपट आंधा बताओ नु का तेरा आंख गलेंगी, और मैं नुआ डोलू हूँ सारे। जिस भाई ने कम दिखा देसी गाय का दूध पियो, जो कद्दे भी उसका चश्मा चढ़ जाता हो, गारंटी दे वहां। और टूटी फूटी गाय का पाँव बांधना जोड़ना, पशु कोई भी ओला आ जाए या कोई किसी की भैंस खराब हो जाए और किम हो जाए, सारे काम फ्री गांव में सेवा से भाई। किसी भाई ने जरूरत पड़ जाए तो कद्दे आ जाइए, नवीन का ताऊ सो।
बहुत बहुत धन्यवाद जी। अब जैसा कि हमारे मुख्य अतिथि वहां चाय के लिए प्रबंध कर दो भाई। एक कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए, नियम की पालना करते हुए, आचार संहिता के चलते किसी प्रकार के डोनेशन या दूसरे कार्यक्रमों की घोषणा नहीं की जा सकती। तो नवीन जी से जैसे मेरी बातचीत हुई, वहां बैठ के इस गौ माता के लिए जितना इनसे बन पाएगा यथा संभव होगा वो ये सेवा करके जाएंगे, लेकिन आचार संहिता के चलते मन से घोषणा नहीं हो सकती। और पंद्रह तारीख को नवीन योगी जी बूंद में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम करने जा रहे हैं, तो सभी साथी साथियों से मेरा निवेदन है, आग्रह है कि वो ज्यादा से ज्यादा संख्या में बूंद कौन सी जगह है जी, बाबू चंदादास धाम में के ग्राउंड में एक प्रांगण में एक कार्यक्रम है, तो ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंच करके भाई के हौसला अफजाई करें और इनके।
अब मेरा निवेदन बबलू राणा महाराज जी कई बार कह लिया,
भाई देखे, इस एरिया में रहूं सु मैं और <laughs> रिश्तेदारी भी है खातीवास में। यहाँ फूस की कमी नहीं है, पराल तूड़ा उरे तो हम ले जा, साइड की कमी है। कोशिश करके एक साइड बनवाओ, तूड़ा तो खातीवास में ही घना है, ये बड़ा ध्यान दो भाई। मैं देखा था घूम के, दो बार घूमया गौशाला में, अंदर भी गया था। तूड़े का साइड बनवाओ, थोड़ा ध्यान करो। खातीवास ढीली चल रही है भाई, ये थोड़ा ध्यान तुम भी करो। हम बाहर के तो करड़े हो गए, तुम ढीले पड़े हो। एक बात। नंबर दो बात ये है, मैं गौशाला के अंदर गया था डुड्डी वाला, उससे साफ सुथरी रामपुरा डुड्डी वाला, उससे साफ सुथरी और उससे बढ़िया हरा चारा मैंने किसी गौशाला में कौन देखा। हमारी गौशाला के भी बावन किले हैं, लेकिन सबसे टॉप गौशाला मैंने वो देखी। टिब्बिया पर कमल खिला रखे हैं, बहुत अच्छी गौ है उस गौशाला में। और अगले साल प्रधान जी से मैं बता रहा हूँ, मेहर सिंह की कविता का सांग कोई भी कवि ये जो सांगी है वो करे, आप जिसने भी बुलाओ एक सांग हमारी तरफ से फ्री होगा, लेकिन सांग मेहर सिंह की कविता का होगा, हमारी कमेटी फ्री करवाओगी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी रामोतार जी, प्रधान जी बड़ी अच्छी बात कही। तो अगला कार्यक्रम जब भी होगा तो भाई सुभाष के मुखारबिंद से एक सांग इनके रामोतार जी की तरफ से होगा। और आप लोगों ने भाई कई बार उलाना दे लिया। रामपुरा गौशाला में दो साल में दो बार वार्षिक कार्यक्रम होते हैं। एक बार दो दो मार्च से लेकर प्रभु इच्छा तक चलता है, आठ नौ दस मार्च तक स्वामी प्रेमानंद जी की पुण्यतिथि के ओकेजन पर, मौके पर उनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है। तो तीन कार्यक्रम एडवांस में छह महीना पहले दे दिया था हमने, बाकी परमात्मा की गौ माता की इच्छा है। चोट सतिया चोट मेट दी से मैंने महाराज जी से आदेश प्राप्त करके तीन कार्यक्रम आपको मिलेंगे, बाकी हम दस कराओ आठ कराओ किसी किसी को दो, ठीक है जी। एक बार जून में कार्यक्रम करवाते हैं, आठ दस आठ दस मार्च में करवाते हैं। और जहां तक चारे का संबंध है, राम, रामोतार जी ने बताया हरा चारा झांसी यूनिवर्सिटी का एक नेपियर नाम का घास जिसको कहते हैं चारा, पोटामेजिटोन के नाम से है, बाजरा भी कहते हैं अभी देसी भाषा में। वो एक बार उसकी बिजाई कर दो, पांच साल तक उसकी साल में दस बार काट आएगी, पांच साल तक उसको रिकंस्ट्रक्शन करने की जरूरत नहीं, दोबारा रोपाई की जरूरत नहीं कोई पड़ेगी।
तो इस तरह की भी एक स्थायी व्यवस्था है वो, लेकिन जमीन कम है, धीरे धीरे ये भी डेवलप हो जाएगी। कब कोई किसी चीज़ की शुरुआत में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है, बड़ी बात आती है। तो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं आप सभी साथियों का पुनः धन्यवाद करता हूँ, मनोकामना करता हूँ परमात्मा आपको स्वस्थ रखे और आपके सुख समृद्धि देता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। लो जी करें सर।
भाइयों नब्बे सीट हैं हरियाणा में, या एक दे दियो नवासी का घोटाला जो एक नु कड़वा देगा। बिना सीट के ही जो कितना सा लड़ा, हाँ तो एक में तो यूं समझ लो सारा न चित कर देगा। एक दे दियो, यो थारो बालक है, थारो भाई है, थारो पोतो समझ लो, बेटो समझ लो, कुछ भी समझ लो। और भाई देखो दोनों हाथां का आटन हुए बिना जो गौशाला नहीं चलेंगी। तो प्रधान सुरेंद्र जी इन आज को त्याग के आज को सफेद अनर अन त्याग के जुट जाएंगे ना जद गौशाला चलेगी। आप मरे जुग दिखेगो नहीं, जुग नहीं दिखेगो। बोलिए गौ माता की।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई नवीन जी योगी का, बहुत बहुत धन्यवाद प्रधान जी श्रीमान राम अवतार जी राणेला से, और बहुत बहुत धन्यवाद हमारे सरपंच साहब श्रीमान धर्मवीर जी रामपुरा से, और कोटि कोटि धन्यवाद बाबा गोवर्धन दास जी महाराज का, जिन्होंने बड़े अच्छे अच्छे विचार, अच्छी अच्छी बातें, शिक्षाप्रद बातें हम सबको बताई। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। सज्जनों, आप चाहो तो बीच में एक बार मनोरंजन करवा दूं, क्योंकि सांग तो रुके गया एक बार, हाँ तो एक छोटा सा मनोरंजन करवा दूं और उसके बाद सांग चलता रहेगा। भूप का फिर क्या और ग्यारह साल हुए अंजना
अच्छा,
अज फेटण ने जी कर गया, फेटण ने जी कर गया।
बहुत बुरा हाल हो गया है मेरा। ज्ञान भूप का फिर गया, फिर गया। ग्यारह साल हुए अंजना ते फेटण ने जी
कर गया,
जी कर गया।
चकवा चकवी सुने बोलते ध्यान भूप का फिर गया, और ग्यारह साल हुए अंजना तज फेटण ने जी कर गया। अरे मंत्री, जब ये एक पक्षी एक पक्षी होकर के एक रात के लिए एक दूसरे से अलग नहीं रह सकते उस मेरी अंजना को तो ग्यारह साल हो गए मेरे बगैर रहते हुए।
जी, ओहो महाराज, आपने तो बड़ा अनर्थ कर रखा।
क्या हाल हुआ होगा उसका। सुनिए, तो मेरे जिगर नर फूके चकवे बिन चकवी सुनी न्यू अंजना का दिल दुखे,
अंजना का दिल
वर कच्ची कली बाग में सुनी बिन मड़ी गर सुके, और धोला बाणा बांस हाथ में उस अंजना का दिल दुखे, खड़ी महल पे
दुखे।
वो मरने ते न बिल्कुल चुके, वो मरने ते बिल्कुल चुके, उस अंजना का दिल भर गया, हो गया साले हुए अंजना ते भेटण जी कर गया, भेटण
जी कर गया। ओ चकवा चकवी ध्यान भूप का फिर गया, ओ फिर गया, हो गया साले
हुए अंजना ने फेटण ने जी कर गया,
उस्ताद
फेटण ने।
और भाई ये रास्ते में जाम लगा हुआ है, एक गाड़ी है जिस गाड़ी का नंबर है एच आर सोलह छियानवे पचास। भाई गाड़ी के ड्राइवर से निवेदन है कि वो गाड़ी को थोड़ा साइड में करें क्योंकि जाम लग गया है। नंबर दो की बात सुनिए। और इसी बीच ये श्रीमान रामकरण जी, रामकरण जी तकान कला से अपनी तरफ से सौ रुपये सम्मान करते हैं। और ये ड्राइवर साहब श्रीमान जय किशन जी शर्मा सौ रुपये से वो भी मान सम्मान करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। सुनिए नंबर दो की बात।
नंबर दो की बात सुनिए। और ग्यारह साल हुए उसने वहां कर रही होगी रुदन अंजना,
रुदन अंजना।
मेली साड़ी मल मल के सा वह ढकरी होगी रतन
अंजना, ढकरी होगी
देखे बार तुम्हारे पति ते होसे रहेगी बिन साजन अंजना,
अंजना।
और इनका गाते तंग आ जाएगी एकली मेरे बिन अंजना।
एक दिन
मेरे बिन अंजना। रो रो कटे दिन अंजना, देखे मैं पापी सुधर गया। ग्यारह साल हुए अंजना ते
वो कर गया जी कर गया।
भाई ये रोड पे गाड़ियां खड़ी हैं, इनको थोड़ा थोड़ा साइड में करो ताकि रास्ता जाम ना हो। ड्राइवरों से निवेदन है, गाड़ी वाले भाइयों से निवेदन है कि गाड़ियों को थोड़ा साइड में करें ताकि जाम ना लगे। नंबर तीन, ओए होए होए उस्ताद क्या बात है। और मंत्री, जो मैंने ग्यारह साल पहले बहुत बड़ी गलती करी थी, उस गलती का एहसास मुझे हो चुका है कि ऐसी गलती किसी इंसान को नहीं करनी चाहिए। क्या और सती पीर ने पुरुष त्याग दे, यो गलती सरासरी से से मानस न्यू कहेंगे देखो न कोड करी से,
देखो न कोड करी से।
अंजना का न खोट रती भरे, यो सारी खता मेरी से,
मेरी से।
धर्मराज के जो चले मुकदमा वह अंजना उर्वरी
से, अंजना भूर बरी से।
देखे मेरी भूल के कारण मंत्री मेरा लाल रे तुम जर गया, ओ जर गया।
ओ बारह साल हुए अंजना ते फेटन में जी कर गया,
फेटन
कर गया।
ज्यादा को नहीं आवे, ये उठा लो। फौजी मेहर सिंह कमेटी राणेला और दादरी ग्रुप की ओर से दो सौ रुपये सम्मान
रही है एक काम करो, आप अब जाकर के पता लगाओ ये आवाज कहां से आ रही है।
जी। ठीक है।
अंजना, लगता है महारानी सो रही है। बच्चे उस्ताद हाय रे सोवण आली जागिए,
सोवण आली जागिए,
मुलाकात करया चाहूं सो चाहूं सो, और एक बेमुख ते बोलिए दो बात करया चाहूं सो रे,
चाहूं सू
सोवण आली जागिए,
मुलाकात करा चाहूं सू
चाहूं सू।
एक बार बोलिए बात करा चाहूं सू चाहूं सू। पिछली बात भूल के रानी अपना दिल समझा ले, डोडी ऊपर पवन खड़ा से एक व्यवहार लखा ले।
डोडी ऊपर पवन खड़ा
एक व्यवहार
लगा ले,
भीतर आना चाहूं सुमन दे के बोल बुला ले।
भीतर आना चाहूं सुमन दे के बोल बुला ले।
दुख घड़ी बैठ के आपस के मां दुख सुख की बतला ले।
घड़ी बैठ के आपस के मां दुख सुख की बतला ले।
अरे तेरी और मेरी रानी पंचायत
करा चाहूं सूरे चाहूं सू
सोवण
आली जागिए,
मुलाकात करा चाहूं सू चाहूं सू। एक बार बोलिए दो बात करा चाहूं सू चाहूं
चाहूं सू।
महारानी, मैं समझता हूं कि आप मेरे से बहुत नाराज हैं, लेकिन मैं आज सारी गलतियों का एहसास कर चुका हूं और मेरी आवाज सुनती है तो मुझे वो बातें सारी याद हैं और मैं माफी चाहता हूं। किस बात से? आए पंचा के मां वचन भरे थे सो तेरा मोती में, अपने हाथा काम बिगाड़ा होके बेसोधी
में,
और दूसरा क्यों पड़ने लग गया औरा की गोदी में,
और दूसरा पड़ने
और औरा की गोदी में।
और बेरा ना के लिख राखी से इस किस्मत बोदी में,
ओ बेरा ना के लिख राखी से इस किस्मत बोदी में।
और ग्यारह साल हुए बिछड़े मैं साथ करया चाहूं सूर
चाहूं सू
सोवण आली जागिए,
मुलाकात करा चाहूं सू चाहूं सू, बोलिए दो बात करा चाहूं सू
रे चाहूं सू।
वाह। मैं जानता हूं तेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है मैंने, लेकिन उन सब गलतियों की माफी मांगने के लिए ही आया हूं मैं। बात सुनिए, तेरी आत्मा मोसी दई और मुश्किल करा बसीना, रानी ते करी काग उडानी, रानी ते करी
काग उडानी,
ओ करके कुंडा हीना, जिसकी वीर दुखी दुनिया में उसका भी के जीना,
ओ जिसकी वीर दुखी दुनिया में
उसका भी के जीना।
और तेरे ते बतलाए बिन अब पानी तक ना पीना,
ओ तेरे ते बतलाए बिन पानी तक ना पीना।
और आगे सुखी जिंदगी की शुरुआत करया चाहूं सुर
चाहूं सू
सोवण आली
जागिए,
मुलाकात करा चाहूं सू चाहूं सू, एक बार मुख ते बोलिए दो बात करा चाहूं सू चाहूं सू।
और इसी बीच धनोरा यूपी बागपत जिले से सुभाष जी राणावत, उनकी तरफ से सौ रुपये और मान सम्मान होते हैं। फौजी मेहर सिंह कमेटी राणेला और दादरी ग्रुप की ओर से भी दो सौ रुपये और सम्मान होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। सुनिए नंबर चार। जाट मेहर सिंह खता माफ कर खतावार सूते, तेरे बिन इस दुनिया के मां दिखे घोर अंधेरा, जिसकी वीर वीर मर्द हो न्यारे न्यारे, उज्जड़ हो घर डेरा।
ओ वीर मर्द हो न्यारे न्यारे,
उजड़ हो घर डेरा।
अरे खोल दिए दरवाजा रानी हो लिया काल भतेरा।
खोल दिए दरवाजा रानी
हो लिया काल भतेरा।
सपनों की रंगीन परी मैं रात करया चाहूं सूर
चाहूं सू, एक डाल पर तोता बोले, एक डाल पर मैना मैना, दूर दूर हो से हो बोलो है ना।
वाह भाई मास्टर सतीश जी।
महाराज जय प्रणाम।
आयुष्मान दासी महारानी से जाकर के कहिए कि हम अभी इसी वक्त महारानी से मिलना चाहते हैं।
जी महाराज। देखिए महाराज, पूरे ग्यारह साल हो गए महाराज।
क्या हाँ,
अब आ रहे हो आप?
बिल्कुल, उस ग्यारह साल की गलती के लिए माफी मांगने के लिए आया हूं।
अब नहीं खुलेंगे महाराज।
दासी,
रात्रि के बारह बजे हुए हैं।
जी, ये आपका कहना है लेकिन आपका कर्म है हुक्म पालन करने का।
जी,
आप एक बार जाकर के महारानी से बताइए कि बाहर मैं खड़ा हूं।
देखिए महाराज, ये आदेश है
जी, रानी का आदेश है।
हाँ,
लेकिन रानी को ये पता नहीं है कि बाहर कौन खड़ा है, मैं खड़ा हूं। मेरे बारे में जाकर के महारानी को बताइए, शायद वो दरवाजा खोलने के लिए आपको हुक्म दे सके।
ठीक है महाराज, मैं जाती हूँ।
कह जाट मेहर सिंह खता माफ कर, खता वारसो तेरा, तेरे बिन इस दुनिया के मां दिखे घोर अंधेरा, वीर मर्द हो न्यारे न्यारे, उजड़ हो घर डेरा, खोल दिए दरवाजा रानी में हो लिया काल भतेरा। मारे सपनों की रंगीन परी मैं रात करया चाहूं सू, और एक बेमुख ते बोलिए दो बात करया चाहूं सू।
महारानी जय प्रणाम।
प्रणाम। कहो दासी, कौन था?
देखिए महारानी, जो दरवाजे पे है वो पवन महाराज है।
हाँ। पवन महाराज लेकिन दासी
जी, और आपसे मिलना चाहते हैं।
मुझसे मिलना चाहते हैं?
बिल्कुल।
दासी ग्यारह साल का वक्त हो गया है।
हाँ
ठीक है, मैं जाती हूँ, आप जाइए।
थोड़ा संभल के जाना।
अच्छा।
महाराज मैं आपको प्रणाम करती हूँ।
अंजना, अंजना, आज उस ग्यारह साल की गलती के लिए मैं तेरे सामने आया हूं और हाथ जोड़कर तेरे से सबसे पहले तो माफी चाहता हूं।
महाराज
इस अपराधी का, इस दुष्ट का, इस पापी का सबसे पहले तो तेरे को प्रणाम है, जो कि ग्यारह साल तक मेरे हुक्म का पालन करते हुए आप अपने सत्य धर्म पर अटल हैं।
लेकिन महाराज मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है।
कौन सी?
कि आप मुझे भूल गए, ग्यारह साल का वक्त बीत गया
रानी,
लेकिन आज अचानक।
देखिए, मैं ये नहीं जानता कि ये मामला क्या था, कोई पूर्व जन्म का श्राप था या हमारे ऊपर गर्दिश का चक्कर था, मामला क्या था कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन आज एक पक्षी ने मेरी आंखें खोल दी, एक चकवा चकवे ने मेरी आंखें खोल दी और उस चकवा चकवे की वार्ता सुनकर के मैं तेरे पास में आया हूं अपनी भूल सुधारने के लिए, अपनी गलती की माफी मांगने के लिए।
महाराज सुनिए मेरी बात।
बताइए।
सुनिए महाराज।
कहिए महारानी।
हे जी हो,
क्या बात है बबलू भाई।
हो राम रमी हो सर माथे
न्यू बोलियो पिया राम रमी सर माथे,
हो आज क्यों कर पागी राही तने, हो ग्यारह साल में आज आन के, हो क्यों कर शान दिखाई तने। हो मास्टर ओए
माफ करो रानी। सर माथे
क्यों कर
पागी राही तने,
ग्यारह साल में आज आन के क्यों कर शान
दिखाई तने। ओ
राम रमी तेरी
सर माथे
ब्याह करवा के दुआग दे दिया, मैं नेम धर्म पे डट गई, शुभ कर्म मने र करे बथेरे, र अलग पाप ते छटगी। ओ टूट प्रेम ओ भाव ते मैं नाम आपका रट गई।
के चौपन मेवा या कैसी ढेरी
या सस्ते के माल की। हो चौपन मेवा कैसी ढेरी सस्ते के माल
या इतने दिन तक इतने दिन तक क्यों ना आया, अरे क्यों कर छोड़ी ब्याह तने।
शर्मा थे क्यों
ग्यारह साल में आज आने क्यों कर शाने
ओ
राम
शर्मा थे।
बहुत अच्छे। ओ छोरे
ये श्रीमान सुखवीर जी, कोई बात नहीं, बोलने में क्या दिक्कत है, अच्छा, श्रीमान सुखवीर जी माजरा अपनी तरफ से दोनों के लिए इसी रागनी पे पांच पांच सौ रुपए यानी एक हजार रुपए से आशीर्वाद देते हैं।
कोई बात नहीं।
सुखवीर जी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, सुनिए नंबर दो की बात। दो। ऋषि मुनि योगी सन्यासी सब माया में घर गाप के और भूत भविष्य वर्तमान मिलके तीनों
जी ताप कहे।
और सती मर्द ने और सती वीर का ओ छोड़न का घना पाप कहे।
देखे वीर मर्द के बारे में
कथा ऋषि महात्मा आप कहे।
वीर मर्द के
बारे में कथा ऋषि महात्मा आप कहे।
इस कामदेव ने वो कामदेव ने नहीं सताया, अरे क्यों कर करी समाई तने। ओ राम रमी शर्मा थे क्यों कर पाई तने। ग्यारह साल में
क्यों कर शान
दिखाई तने। ओ राम रमी
तेरी शर्मा थे।
और महाराज
कहिए महारानी।
आप तो चले गए थे,
बिल्कुल चला गया था।
लेकिन महाराज एक बात है, लोगों कर्म करें और पाप पुण्य ने भगवान खोलते दिखे थे।
क्या? उस माता के लिखे लेख ने आप तोलते दिखे थे।
लोगों सौ सौ मन की जाल जिगर में रोज ढोलते हो दिखे थे।
ओ
तेरे बिना
इन महला के मां
मन भूत बोलते दिखे
हो
तेरे बिना भूत महल में
भूत बोलते
दिखे से।
अरे बिना बहू हो बिना बहू तन क्यों कर सल गया, अरे क्यों कर उम्र बिताई तने। हो राम रमी
तेरी
शर्मा थे क्यों कर बागी
ग्यारह साल
क्यों कर शानी।
ओ राम राम तेरी
तेरी शर्मा थे।
क्या बात है, बहुत सही।
मैंने भी प्यार किया है हमारी
अच्छा बेटे शाबाश।
करो हमसे मिला करो।
और
ये धनौरा बागपत यूपी से श्रीमान सुभाष जी राणावत सौ रुपए से और मान सम्मान करते हैं। और ये भाई सुरेंद्र जी शर्मा ग्राम मंढाना से सौ रुपए से वो भी मान सम्मान और करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
और इसी बीच ये ग्राम रानीला से जाट फौजी कवि मेहर सिंह कमेटी की तरफ से सौ रुपए मान सम्मान करते हैं और सौ रुपए हमारे दादरी ग्रुप की तरफ से भी मान सम्मान आशीर्वाद मिलता है।
हाँ जी,
अब आशीर्वाद तो हम ही चाहते हैं और उनका तुम बोलो
ये बोलूं बोलने जोगा छोटे को नहीं रखा,
नहीं, बोलना पड़ेगा, उनका मन कौन बोलूं
लेकिन मेरे कर्म, जैसे मैंने कर्म किए थे उस कर्म के अनुसार ये फौजी मेहर सिंह कमेटी राणेला के अंदर एक ऐसा शख्स है जिसका नाम है फरकचंद।
सदस्य।
फरकचंद मतलब फर्क गिरने वाला। सौ रुपए से बबलू राणा का और पचास रुपए से मेरा सम्मान करता है। बहुत बहुत धन्यवाद,
सुनिए नंबर आखिरी बात,
क्योंकि मैंने धोखा ऐसा ही किया था, मेरे कर्म ऐसे थे, मैंने ऐसा कर्म किया था जिसका दंड ये मिला कि मुझे पचास रुपए कम मिले। ये नन्ना मुन्ना बच्चा वंश राणेला से ऑनलाइन पचास रुपए से और सम्मान करता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
सुनिए नंबर आखिरी बात।
नंबर कहिए।
क्यों कर दिया दुआग तने तेरे वेद गात का पाया ना,
मन चौका आटा शेर मिला और घनी धन माया ना,
मन महल दुहागी में जड़ के तू बारह साल तक आया ना, कदे मन की बात नहीं पूछी और प्यार पीर का छाया ना।
नहीं पूछी
मन की बात नहीं पूछी, प्यार वीर का पाया ना।
कहे मेहर सिंह मैं मेहर सिंह मेरा गल काटा अब झूठी तार सफाई तने हो।
सफाई
और इसी बीच ये हमारे सरपंच साहब ग्राम रानेला से फौजी मेहर सिंह कमेटी की तरफ से सौ रुपए से और मान सम्मान मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए महारानी जो कर्म मैंने किया था उसका दंड मुझे मिल चुका है, क्योंकि सबसे बड़ी सजा और सबसे बड़ा काम होता है पश्चाताप।
जी, जी सरपंच साहब
जो आदमी पश्चाताप कर लेता है उसका पाप धुल जाता है। रानी मैं भी आपने से माफ, आपसे माफी मांगने के लिए आया हूं। और ये हमारे सरपंच साहब श्रीमान रोशन लाल जी जयश्री से सौ रुपए से और मान सम्मान करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। सज्जनों, पूरी रात भर पवन उस अंजना के पास दुहागी महल के अंदर रहता है और सुबह जब चलने लगा सुबह जब चलने लगा तो अंजना कहने लगी कि महाराज आप तो जा रहे हैं और आज आप मेरे पास में रहे हैं, कल ये बात उजागर होगी तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगी, क्या सबूत दूंगी, क्या कहकर के आपका नाम बताऊंगी। देखिए अंजना, पूरी रात हो गई है, सुबह का समय हो गया है, सूर्य भगवान उदय होने को है और मुझे जाकर के अपनी फौज को संभालना है क्योंकि बॉर्डर के ऊपर लड़ाई छिड़ी हुई है।
जी महाराज,
मैं जाकर के अपनी सेना को संभालता हूं।
लेकिन महाराज आप अपनी माताजी से मिल लीजिए।
क्या नहीं, माता जी से दोबारा मिल लूंगा, माता जी से मिलने का मेरे पास में टाइम नहीं है फिलहाल।
तो महाराज किसी को पता चलेगा कि आप मेरे महल में आए थे तो मैं माताजी को क्या जवाब दूंगी?
हाँ देखिए, उसके लिए मैं आपको, मेरे पास माता जी से मिलने का टाइम तो नहीं है, लेकिन यदि माता जी या कोई भी तरह से पूछे कि ये मामला क्या है तो ये मेरी अंगूठी है, इसके ऊपर मेरा नाम लिखा हुआ है, दिखा देना, कोई दिक्कत की बात नहीं।
ठीक है महाराज।
सजनों, अंजना को अंगूठी देकर के पवन कुमार चला जाता है और बताया जाता है कि उसी रात वो अंजना गर्भवती हो जाती है। समय अपनी रफ्तार से बढ़ता है और जब लगभग आठ महीने से ज्यादा का गर्भ हो गया, एक रोज वो दासी उस अंजना के महल में जाती है और जाकर के उस अंजना की हालत देख करके और आकर के उस अंजना की सास महारानी केतुमती यानी पवन कुमार की मां से शिकायत करती है कि उस अंजना का हाल क्या है। सुनिए क्या कुछ होता है, बताते हैं आपको।
चल के देखती हूँ। महारानी जय प्रणाम।
कहो क्या बात है दासी?
कहाँ रहती हो महारानी?
मैं तो घर में ही रहती हूँ।
अच्छा, और आपकी पुत्र वधू?
हाँ, वो भी घर में ही है, दुआ दुआ की महल में रहती है वो।
नहीं, दुआगी महल में रहती है, इकल्ली रहती है।
बिल्कुल। हाँ, क्या बात है?
अच्छा, आपको पता नहीं?
किस बात का?
कुछ भी नहीं पता।
कौन सी ऐसी बात है मेरे को पता नहीं।
वो तो आठ महीने की गर्भवती है।
देखिए दासी, तू झूठ बोलती है और तू ये घर फोड़ने वाली बातें मत कर।
देखिए महारानी,
मेरे बेटे को ग्यारह साल हो गए, वो घर पे ही नहीं आया, वो गर्भवती कैसे हो गई?
मैंने पहले तो नहीं बोली आपसे ये बात।
अच्छा ठीक है, मैं जाकर देखती हूँ।
हाँ, जाके देखो।
तुम्हारी बात सच्ची है तो ठीक है, वरना तेरे कच्चे बच्चे में कोलू में पे दूंगी, देख लीजिए।
ठीक है, मैं तैयार हूं।
हेलो
हरामजादी झूठ भी बोल सकती है, पता नहीं, चलो देखते हैं।
माताजी, मैं आपको प्रणाम करती हूँ।
यो क्या करे सत्यानाशन तन्ने मारे कुल के दाग लगा दिया।
माताजी, क्योंकि माताजी मैं आपको बताना चाहती थी, क्योंकि मैं तो महल दुहागी में हूँ, मैं तो अपने महल को छोड़कर कहीं आ नहीं सकती और आप भी मुझे मुझसे मिलने नहीं आई।
यो
मैं आपको बताना चाहती थी कि आज से लगभग आठ महीने पहले आपके पुत्र पवन यहाँ पर आए थे।
झूठ बोलती है, अगर मेरा बेटा आता तो वो मुझसे मिले बगैर नहीं जाता।
नहीं नहीं, देखिए माताजी, वो
तन्ने तो कुल का सत्यानाश कर दिया, आगे पाछे की भी कौन देगी सत्यारण तन्ने।
नहीं माताजी, वो जल्दी में थे और लड़ाई छिड़ी हुई थी।
कुछ शर्म कर लेनी चाहिए थी। अरे पाछा देखा को ना,
न बोली आगा पाछा तने देखा को ना।
अरे लूटे से रंग ठाठ तने, अरे डूब गई बेहूदी अंजना, वो कर दिए बारा बाट तने।
वो कर दिए बारह बाट तने, आगा पाछा देखा लूटे से
ठाठ तने
वो डूब गई बेहुदी अंजना, कर दिए बारह बाट तने।
कर दिए बारा बाट तने। बबलू
यो क्या कर दिया, मारे कुल के दाग लगा दिया। थोड़ी शर्म करनी चाहिए थी। अरे लाज शर्म सब तार बगाई, अरे अंजना खपर बड़ी है, तेरे धर्म छोड़े ओ धर्म करती तेरे को ना पावे उतरनी
धर्म छोड़ के अधर्म करती तू को ना पार उतरनी है।
अरे कर्मा का फल मिले तने तेरे आगे आवे करनी है। ओ हरिया ढांडी इकी तरिया तू ओ खूट बिराने चरणी है।
हरिया ढांडी की तरिया
खूट बिराने चरणी है।
तू खुली बछेरी ओ फिरी बाट में गाली को न्यागा ओ डूब गई बेहुदी अंजना
कर दिए बारा बाट तने।
आगा पछा कुछ ना देखा
रंग ठाट तने डूब गई अंजना कर दिए बारा
बेहुदी बाट।
संदका संदकी हो दिखे से तेरे आप लकड़े लखोलू है। और और बवाड़ा और रच बैठी
रोलू है।
और बवाड़ा कर बैठी तन कड़े कड़े ते रोलू है।
मुख दुनिया में ओ जतन ईसा तेरे पाप दाग ने धोलू है। तेरे घनी खण में ओ फायदा कैसे ओ मैं भी भूंडी
बोलू है। घनी कहन में
के फायदा से मैं भी भूंडी बोलू है।
तेरे बेशक कुआ जोड़ टोलिए मैं तो रहती को नाट तने।
ओ डूब गई बेहुदी अंजना कर दिए बारा बाट तने।
देखा
और लुटे शरण ठाट तने।
डूब गई
बेहुदी अंजना
कर दिए बारा
बाट तने।
और क्या बनेगी? नौ महीना वो पूरा होते वो कति उगाड़ उघड़ जाहे, तेरे दुनिया में तेरा बेरा चले वो सारे
बोर बिगड़ जाए। ओ दुनिया में तेरी चर्चा चले सारे बोर बिगड़ जाए।
और मुंह काला कर बैठी तेरे और नागण काली
लड़ जाए।
चांद देखना हो ना चाहती तू ओ घर ते बाहर
लिकड़ जाए।
माता जी ऐसा मत कीजिए मेरे साथ में।
ना चाहती
घर ते बाहर
लिकड़ जाए।
ओ खून बिराना तेरे पेट में लू क्यों कर घर पे डांट तने, और डूब गई
बेहुदी अंजना कर दिए बारा
बाट तने। आगा पाछा देखा देखा से रंग आट तने, डूब गई बेहुदी अंजना कर दिए बारा बाट तने।
और ये सौ रुपये शहीद कवि फौजी महेर सिंह कमेटी रानीला की तरफ से मान सम्मान होते हैं। सौ रुपये दादरी ग्रुप की तरफ से आशीर्वाद प्रदान होता है।
और सौ रुपये ये दादा सुरेंद्र जी ग्राम मंडाना से मान सम्मान करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।
नंबर चार की बात सुनिए। अरे आलड़ दे तेरे खसम ढेडने, तेरे गल में लट टुकवा दूंगी। तेरे सारी ऐसे वो भूल जागी, दिन में तारे दिखवा दूंगी।
सारी ऐसे सूल जागी दिन में तारे दिखवा दूंगी।
ओ जो बोलेगा वो तेरी मेर में नारे भांडे दरवा दूंगी। तेरे मेरे बस की ओ नहीं रसांडनी न्यू चिट्ठी में
लिखवा दूंगी। मेरे बस की नहीं सांडनी न्यू चिट्ठी में दूंगी।
लिखवा
बहू घरा तू रहे बॉर्डर पे, तेरी बहू घरा तू रहे बॉर्डर पे, के लालू मेरे सिंह जाट तने। आ लेने दे और मेरे महल से बाहर चली जा, चली जा, अपना मुंह काला करके मेरे पास में मत आना।
माता जी ये देखिए आपके लड़के की अंगूठी है।
मैं किसी को अंगूठी वंगूठी को नहीं मानती हूँ। अगर मेरा बेटा आता तो मुझसे मिले बगैर नहीं जाता। मेरे महल से चली जा, कुल के कलंक लगा दिया तूने, सत्यानाशन।
सजनों, अंजना को मार कूट करके और वो महारानी केतुमती भगा देती है, घर से बाहर निकाल देती है। अंजना अपने पीहर जाती है, लेकिन वहां भी अंजना को कोई आदर भाव, कोई मान सम्मान नहीं मिलता है। पीहर से भी चली जाती है। अब तो अंजना सोचती है कि मेरी किस्मत में यही कुछ लिखा हुआ था। चलती चलती गिरती पड़ती बनखंड के अंदर चली जाती है और बनखंड के अंदर एक साधु की कुटिया पे पहुंचती है। साधु महाराज उस अंजना का हाल देखते हैं, बड़े दुखी होते हैं और उस अंजना को देखिए अपनी कुटिया पर रोकते हैं या नहीं रोकते हैं, क्या कुछ होता है सुनिए।
हेलो बाबा जी, मैं आपको प्रणाम करती हूँ।
खुश रहो, आनंद करो। बेटी तू यहाँ इस जंगल बियाबान में और इस रात के समय क्या बात है, और वो भी गर्भवती।
हे बाबा, बाबा मैं बड़ी दुखिया हूँ। मेरे ससुराल ने, मेरे पीहर ने मुझे सबने धक्के देकर के निकाल दिए हैं। मैं आपकी शरण में आई हूँ बाबा जी, मुझे अपनी शरण में लीजिए।
देखे बेटी, हम साधु संत महात्मा योगी हैं और हमारे यहाँ आश्रमों में, कुटिया में औरतें नहीं रुका करती हैं।
लेकिन ये सुना है कि साधु की आत्मा में दया होती है।
बिल्कुल ये आपने सत्य सुना है, लेकिन हमारा भी ये धर्म है, हम इस चक्कर में नहीं पड़ते, माया मोह के चक्कर में पड़ते तो बाबा जी क्यों बनते।
लेकिन शरण में आई की प्रण होती है बाबा जी।
बेटी मैं आपको नहीं रख सकता इस अवस्था में।
नहीं बाबा जी, रखना पड़ेगा आपको।
अच्छा ले भाई, कि रात अंधेरी ये गिरती पड़ती, कि भाई रात अंधेरी गिरती पड़ती, ये तू आगी चाल कुटी पे,
रात अंधेरी कुटी पे रहना
ये रह तो रहे बेटी की ढाला, ये करके कुटी पे
हो करके ख्याल कुटी।
और रात अंधेरी गिरती पड़ी।
रात।
भाई सज्जनों, मौसम खराब है और गाना, ये गाना बजाना तो आप सुनते रहते, सांग सुनते रहते, लेकिन हम माइक की मशीनें जो हैं, जब थोड़ा सा भी पानी बढ़ गया तो नुकसान हो जाएगा।
हाँ।
माफी चाहते हैं, दाना पानी संजोग होगा तो फिर आपके दर्शन करेंगे, आपकी सेवा बजाएंगे। और बोलिए बस्ती माता नगर खेड़े की जय।
मेहर सिंह की भी बोल देता एक बचे।